आपको बता दें कि एक तरफ corona का कहर तो दूसरी तरफ बर्ड फ्लू का डर, उसके बाद भी कोई गरीब मजबूर परिवार अपने पेट भरने के लिए छोटा मोटा धंधा करते हैं। वहाँ के काउंसलर कैसे हैं, उन्हें धमकाते हैं और उनका धंधा बंद करवा देते देखते हैं। जी हाँ, ऐसा ही एक नज़ारा देखने को मिला देश की राजधानी दिल्ली में, जहां पर निजामुद्दीन रेलवे स्टेशन सराय काले खां के पास रेहड़ी पटरी लगाकर एक परिवार अपना पेट भरता था। लेकिन वहां की कांग्रेस से निगम पार्षद बनी दर्शना जाटव की लालच आंधी ने उनका काम धंधा खत्म कर दिया। दर्शना जाटव जी को रेहड़ी वाले परिवार से जब हफ्ता नहीं मिला तो उन्होंने उस परिवार को रेहड़ी बंद करने की धमकी दे डाली। जब मामला राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के दिव्यांग प्रकोष्ठ अध्यक्ष नन्हेलाल शर्मा के संज्ञान में आया तो उन्होंने अपने दल बल के साथ दिल्ली कांग्रेस प्रदेश कार्यालय पर चढ़ाई कर दी, लेकिन मामला यही खत्म नहीं हुआ। मैडम ने मिलने से इनकार कर दिया और प्रदेश अध्यक्ष तरह तरह के बहाने बनाने लगे, जिसके बाद नन्हेलाल शर्मा ने दर्शना जाटव के खिलाफ धरना प्रदर्शन शुरू कर दिया। जब सूचना पुलिस को मिली तो सराय काले खान के एसएचओ नन्हेलाल शर्मा को समझा बुझाकर थाने ले गए और आश्वासन दिया कि हम पीड़ित परिवार को कोई भी परेशानी का सामना नहीं करने देंगे, हम पीड़ित परिवार के साथ हैं। वही पीड़ित परिवार का कहना है कि दर्शना जाटव द्वारा हमें लंबे समय से परेशान किया जा रहा है। वह हमारी 10 साल से बनी हुई झुग्गी तोड़ने की धमकी देती है और रेहड़ी भी हटा दी। अब हम भूखे मरने की कगार पर आ गए। देखिए हमारी इस रिपोर्ट में।
सबसे पहले आपके चैनल को बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। कीमती समय निकाला हमारे इस मिशन को, इस खुलासे को दिल्ली को और देश में पहुंचाने का काम किया। पहले तो आपका धन्यवाद। ये निगम पार्षद हैं दर्शना जी, मैडम हैं दरियागंज वार्ड छप्पन वार्ड से, कांग्रेस से हैं। उनका बहुत ही ऐसा मामला है, रेडी वाले के पास, झुग्गी वाले के पास, छोटे मोटे व्यापारी के पास इनके कार्यकर्ता जाते हैं, ये स्वयं जाती हैं, उन्हें तंग करते हैं और कार्यकर्ताओं के माध्यम से पैसे उगाही कराने का काम कराते हैं। जो लोग पैसे नहीं दे पाते हैं, नहीं दे सकते हैं, उन्हें दबाव बनाते हैं। जो लोग नहीं दे रहे हैं पैसे, जो बिल्कुल गरीब हैं बेचारे, उनकी झुग्गी तोड़वाने का काम, पुलिस दबाव बनाने का काम, एमसीडी के अधिकारियों को लाने का काम, जिससे कि वो कहीं ना कहीं पैसे दें। तो इसी वजह से हम कांग्रेस कार्यालय पर कल गए थे और कांग्रेस कार्यालय पे हमने हम माननीय श्री अनिल कुमार चौधरी जी से मिलने की हमने कोशिश की, लेकिन नहीं मिल पाए। वो राष्ट्रीय नहीं प्रदेश के सारे नेता मिले, उन्होंने मुझे आश्वासन दिया कि अब दर्शना जी कुछ नहीं करेंगे। लेकिन मुझे आशंका था जिस मैडम की जो इतनी बड़ी एक क्रोधित थी, हम पर गुस्सा, दो तीन बार उन्होंने फ़ोन किया मुझे, मुझे बदतमीजी के प्रयोग किया है, मुझे अपमानित शब्दों का प्रयोग किया है और हर इतनी हद तक बोल गई हैं कि तू क्या प्रधानमंत्री है, हम तेरा वेट करूं। तो ऐसे जनप्रतिनिधि पर जनता ने कितना बड़ा भरोसा किया था, कितना बड़ा भरोसा करके आप काउंसलर बनाया। माननीय सोनिया जी से, माननीय अनिल कुमार चौधरी जी से मैं निवेदन करता हूँ कि ऐसे काउंसलर को, ऐसे कैंडिडेट को, ऐसे पदाधिकारी को तुरंत पार्टी से बर्खास्त किया जाए और इन कैंडिडेटों से, इन पदाधिकारियों से पार्टी का विकास नहीं होगा, पार्टी का विनाश होगा।
बीसीएन न्यूज़ के लिए दिल्ली से ब्रजेश कुमार की रिपोर्ट।